Next question. Uh, question says a particle executes simple harmonic oscillation with an amplitude A. Uh, the period of oscillation is capital T. सवाल है the minimum time taken by the particle to travel half of the amplitude from equilibrium position. हमारे ऑप्शन है T by eight, T by twelve, T by two या फिर T by four. Again इस सवाल को सॉल्व करने के दो तरीके होते हैं, मैं आपको दोनों तरीके सिखाता हूँ। उसके बाद मैं बताऊंगा मेरा फेवरेट तरीका कौन सा है जिसको मैं चाहूँगा कि आपको, अ, पता होना चाहिए, उससे करेंगे सवाल तो फटाफट आंसर आएगा, एक्यूरेटली बेटर आंसर आएगा। ऑलराइट, एग्जाम हॉल में टाइम भी बड़ी इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया आपने लिया। ऑलराइट, सो हमें ये सिचुएशन दे रखी है, पार्टिकल है जो एस एच एम कर रहा है, आ, ये आपकी मीन पोजीशन है, पार्टिकल पहले ऐसे गया, फिर ऐसे गया, फिर ऐसे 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 ऐसे, नहीं, आ, ऐसे, फिर ऐसे, ये आपकी मीन पोजीशन है और ये आपका प्लस ए और ये माइनस है। हमें बताना है कि मीन पोजीशन से लेके वो पार्टिकल आपका ए बाय टू, जो आपका है प्लस ए बाय टू, यहाँ तक जाने का कितना टाइम उसको लगा है, ये कोई हमें वैल्यू बतानी है। नाउ इसके लिए हम ये कर सकते हैं, तो पहला तरीका तो इसको एनालिटिकल मेथड है, जो हम इक्वेशन लिख के कर सकते हैं। सो इसको अगर हमने मान लीजिए लिखा इक्वेशन है x equal to A sine of omega t, यहाँ पे हम इनिशियल फेज जीरो मान सकते हैं बिकॉज आपका पार्टिकल मीन पोजीशन से ए बाई टू जा रहा है। नाउ जब ये पार्टिकल यहाँ पहुँचेगा तो इसका, लोकेशन x की वैल्यू हो गई A by two will be equal to A sine of, यहाँ पे आ जाएगा ओमेगा मल्टीप्लाइड बाय टी। अच्छा, इस, ओमेगा को हम यहाँ पे कन्वर्ट कर सकते हैं टू पाई बाय टी से, हम यहाँ पे रिप्लेस कर सकते हैं ना। सो इसकी वैल्यू ए से ए कैंसिल हो जाएगा, half will be equal to sine of, हमने यहाँ लिखा two pi T by T, तो यानी कि इसकी value, sine of some angle की वैल्यू अगर, हाफ है, इसका मतलब साइन थीटा की वैल्यू थर्टी डिग्री या पाई बाय सिक्स है, which implies, two pi by T multiplied by T will be equal to pi by six. अब इसमें अगर हम इसको उधर लेके जाएंगे तो pi will get cancel, so आपकी, टी की जो वैल्यू हो जाएगी वो हो जाएगी T by twelve. So based on this, हम कह सकते हैं कि option number B T by twelve will be the right answer. Now इसी सवाल को करने का एक और दूसरा तरीका होता है जिसको बोलते हैं हम फेजर का मेथड, ठीक है। सो अगर इसको हम फेजर के मेथड से करें तो बहुत सिंपल मेथड है। आ, हमें ये पता है कि ये अगर आपका पार्टिकल यहाँ से चालू हुआ है t is equal to zero पे, तो ये पार्टिकल जब यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन कर रहा है ऐसे, तो इसका जो प्रोजेक्शन है, इसकी जो परछाई है इसके इस डायमीटर पे, आ, वो आपका एस एच एम रिप्रेजेंट करेगा। ये प्लस ए और माइनस ए के बीच में, एस एच एम कर रहा है। नाउ हमें टाइम बताना है, आ, यहाँ से लेके मीन पोजीशन से लेके ए बाई टू तक ये ए बाई टू के लोकेशन पे पहुंचने का टाइम जो होएगा ये आपका थीटा एंगल मान लीजिए यहाँ से यहाँ इसने कवर किया है, तो इस केस में हम ये लिख सकते हैं जो थीटा एंगल है आपका, इसको हम लिख सकते हैं थीटा, क्योंकि हाइपरटेन्यूस आपका ए है, ये वाला आपका परपेंडिकुलर ए बाय टू है, ये आपकी वैल्यू ए बाय टू थी तो ये ए बाय टू हो गया। तो हम यहाँ कह सकते हैं कि sine theta will be equal to, uh, A by two divided by A, यानी कि हो गया one by two, uh, which implies theta की वैल्यू आ गई आपकी पाई बाय सिक्स। तो ये आपका एंगल हो गया पाई बाय सिक्स। नाउ, uh, इस केस में हम ये कहते हैं कि अगर थीटा आपका पाई बाय सिक्स आया है तो इसको थीटा को अगेन, uh, यहाँ पे क्योंकि यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन हो रहा है तो यहाँ पे हम यूज़ कर सकते हैं theta will be equal to omega t, और ओमेगा को यहाँ पे हम लिख सकते हैं, uh, टू पाई बाय टी। सो ये आ जाएगा two pi by T multiplied by T, तो इसकी वजह से थीटा की वैल्यू हो गई आपकी पाई बाय सिक्स, ये हो गया, uh, two pi by T, uh, T again same situation यहाँ पहुँच गए हम, विच इम्प्लाइज टी की वैल्यू आ जाएगी टी बाय ट्वेल्व, राइट। सो टी की वैल्यू आ जाएगी अपनी T by twelve. Now so that will be the right answer. So मेरा पर्सनल फेवरेट मेथड, uh, ये वाला फेजर डायग्राम है। अगर आपको फेजर डायग्राम आते हैं तो बहुत आसानी से हो जाएगा। ये सवाल, uh, थोड़ा रिलेटिवली आसान था, दोनों से आपको सेम सेम लगा होगा, लेकिन अगर अपनी कंडीशन होएगी कि ए बाय टू से यहाँ तक आया है तो उस केस में ये मेथड आपका एक डेढ़ पन्ना ले लेता है, इसको इतना ही टाइम लगेगा हर बार, राइट। So phasor method is my personal favourite. So based on this, uh, हम कह सकते हैं कि option number B T by twelve would be the right answer.